आज के समय में डायबिटीज होना बहुत आम बात है सिर्फ अधिक उम्र के लोग ही नहीं बलकि आज के समय में बच्चे भी डायबिटीज के चपेट में आ रहे हैं एक समय हुआ करता था जब 40-50 साल के उम्र के बाद डायबिटीज जैसे बिमारिया शुरू हो जाया करती थी लेकिन अब बदलते माहौल और लाइफस्टाइल के कारण डायबिटीज ने छोटे बच्चे को भी अपनी चपेट में ले लिया है शुरू करने से पहले हमारे चैनल से डेली अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना नव भूले तो चलिए सबसे पहले तो ये देखते हैं कि आखिर डायबिटीज होती क्या है तो चलिए शुरू करते हैं डायबिटीज दो प्रकार की होती है टाइप फण और टाइप टू डायबिटीज में इंसुलिन का बनना कम हो जाता है या फिर इंसुलिन बनना बंध हो जाता है और इससे काफी हद तक नियंत्रन किया जा सकता है जबकि Type 2 Diabetes में प्रभावित लोगों का Blood Sugar का स्थर बहुत ज्यादा बढ़ जाता है जिसको नियंतरन करना बहुत मुश्किल होता है Type 1 और Type 2 Diabetes एक जैसे नहीं होते हैं इन दोनों में बहुत अंतर होता है तो चलिए अब देखते हैं आखिर किस वज़ा से होती है ये Diabetes शरीर की Pancreas Grant के ठीक से काम नव करने या फिर पूरी तरह से बेकार होने से Diabetes हो जाती है हाला कि Diabetes होने के और भी कई कारण है लेकिन Pancreas Grant इसका सबसे बड़ा कारण है Pancreas Grant है Diabetes के लिए जिम्मेदार दरसल Pancreas Grant से तरह तरह के हॉर्मोंस निकलते हैं इनही में से है इंसुलिन और ग्लूकोन इंसुलिन हमारे शरीर के लिए बहुत उप्योगी है इंसुलिन के जरिये ही हमारे बलर्ड में हमारे सेल्स को शुगर मिलती है यानी इंसुलिन शरी के अन्य भागों में शुगर पहुचाने का काम करता है इंसुलिन हॉर्मोन का कम निर्मान होना इंसुलिन द्वारा पहुचाए गई शुगर से ही सेल्स को एनरजी मिलती है डाइबेटीस का कारण है इंसुलिन हॉर्मोन का कम निर्मान होना जब इंसुलिन कम बनता है तो कोशिकाओ तक और रक्त में शुगर ठीक से नहीं पहुच पाती है जिससे सेल्स की एनरजी कम होनी लगती है और इसी कारण से शरीर को नुकसान पहुचने लगता है जैसे बेहोशी आना, दिल की धड़कन तेज होना, इतियादी समस्या होनी ल शुगर अधिक हो जाती है क्योंकि शाररिक उर्जा कम होनी से रक्त में शुगर जमा होती चली जाती है जिससे की इसका निश्कासन मुत्र के जरिये होता है इसी कारण डाइबिटीज रोगी को बार-बार पिशा पाता है अनुवानशिक कारण यानि की जेनेटिक रेजन डाइबिटीज के होने के और भी कई कारण है यह अनुवानशिक भी होती है यदि आपके परिवार के किसी भी सदस्य, मा, बाप, भाई, बहन, दादी, दादा किसी को भी अगर डाइबिटीज है तो भविश्य में आपको diabetes होने कि आशंका बढ़ जाती है मुटापा भी है जिम्मिदार आपका समाइपर न खाना बहुत अधिक junk food खाना यहां लिए आपका मुटापा भर्णा भी diabetes का मुख्यकारण हो सकता है आपका वजन बहुत बढ़ा हुआ है आपका बीपी बहुत हाय है और कोलेस्टरॉल भी संतुलित नहीं है तो आपको डायबटीज हो सकती है बहुत अधिक मीठा खाना नियमित रूप से बाहर का खाना खाना कम पानी पीना एक्सरसाइज न करना खाने के बाद तुरंट सो जाना या ज्यादा समय तक लगातार बहटे रहना इत्यादी कारण भी डायबटीज को जनम दे सकता है वर्तमान में बच्चों में होने वाली डायबटीज का मुख्यकारण उनका रहन सहन और खान पान है इसके साथ ही शारिरिक रूप से इन आक्टिव वी बच्चों को डायबटीज की और खीच सकती है यदि आप चाते है कि आप और आपका प बॉटन रोल है अगर डायबटीज से रिलेटेड आपको कुछ भी क्वेरी है तो कमेंट में जरूर पूछे और हमें ये जरूर बताए कि आपको हमारा वीडियो कैसा लगा अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसको लाइक शेर और सब्सक्राइब जरू झाल